तो Probo application में KYC कैसे करें? Probo application में सिर्फ 2 मिनट के अंदर KYC आप कर सकते हों Probo application में KYC करने के लिए आपके पास pen card होना चाहिए और आप 18 साल के होने चाहिए या फिर 18 के उपर तो वीडियो को पूरा एंड तक दिखना तभी आप समझ पाओगे कि Probo application में आपको KYC कैसे करना है? तो सबसे पहले जाओ मेरे description box में और Probo application वहाँ से download करो अगर आप वहाँ से sign up करोगे तो आपको 25 रुपीस तक मिल जाएगा यह application आपको play store पे नहीं मिलेगा आपको Google या फिर आपको किसी के link के जरीए ही download करना पड़ेगा फिर यह से download हो जाए उसके बाद में आपको install पे डाल देना है और उसके बाद में इसे open करना है फिर आपको get start पे click करना है और यहाँ पे आपको phone number डालना है और उसके बाद में जो OTP आएगा उससे आपको verify कर देना है तो अभी अगर आप मेरा refer code use करोगे तो आपको 15 rupees sign up का मिल जाएगा अगर आप नहीं करोगे तो फिर आपको 0 rupees मतलब कुछ नहीं मिलेगा तो एकदम perfectly आपको refer code डालना है और continue पे click करना है तो थोड़ा सा अगर आप निचे scroll करोगे तो आपको KYC का option दीख जाएगा उस पे आपको click कर देना है फिर यहां पे आपको as per आधार number आपको पुरा नाम डालना है और उसके बाद में आपका pen number वो आपको second पे डालना है और third पे आपको date of birth डालना है तो आपका account अभी एकदम successfully open हो चुका है और अभी आप चाहो तो किसी में भी prediction और trade कर सकते हो और उसमें से पैसा कमा सकते हो और अगर आपको probo application के बारे में और जानना है तो आप मेरा description box चेक कर सकते हो तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो मेरे चानल को subscribe करना हो इस वीडियो को like भी